हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. तो इसके पहले हम लोगों ने अभी तक 1.1 और 1.2 कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में है, वहाँ जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं, तो क्या 1.3 की तरफ। तो 1.3 का पहला क्वेश्चन क्या है, दो अखंड संख्याओं का अंतर 3 है एवं उनके वर्गों का योग 117 है, तो दोनों संख्याएं ज्ञात करें, ठीक है। मतलब दो संख्या दिया उन लोग उनका अंतर दिया हुआ है, ठीक है, फिर उनके वर्गों का योग दिया हुआ है, फिर क्या हम लोग को फाइंड करना है, दोनों संख्याएं क्या हैं। तो यहाँ पे हम लोग मान लेंगे, माना पहला अखंड संख्या x, ओके, तो दूसरा क्या हो जाएगा x माइनस थ्री, क्योंकि अंतर बोला है x माइनस थ्री हो गया, ठीक है। अब क्या बोला फिर क्वेश्चन, उनके वर्गों का योग, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं प्रश्न अनुसार, तो उनके मतलब जो संख्या दोनों का वर्ग करना है, ठीक है, वर्गों का योग दिया, तो इन दोनों का पहले वर्ग कर लेते हैं, ठीक है, इसका और इसका, ओके। फिर क्या बोला, वर्गों का योग, योग दिया, योग मतलब जोड़, ठीक है, इनके वर्गों का जोड़ कितना 117, ठीक है। तो इसको क्या है, समीकरण को मतलब इसको ब्रेक करना है, ब्रेक करके x का मान निकालना है, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस ये पे यहाँ पे क्या है, a माइनस बी का होल स्क्वायर, क्या होता है a square minus two a b plus b square, ये होता है ना फॉर्मूला। तो फिर क्या यहाँ पे आ जाएगा a square minus two a b आता है। ये क्या हुआ, ए की जगह हम लोग का x है तो ए, फिर बी के जगह पे क्या है हम लोग का थ्री ए बी प्लस आता है, फिर बी स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर होगा इक्वल टू एक सौ सत्रह, ओके। तो यहाँ पे देखिए इन दोनों ऐड हो रहे तो ऐड कर देंगे, टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस दो तीन कितना हुआ छः, सिक्स एक्स हो जाएगा प्लस थ्री का whole square nine equal to एक सौ सत्रह, three two x square minus six x plus nine, इसको लेफ्ट साइड लाते हैं एक सौ सत्रह को तो माइनस में आ जाएगा इक्वल टू ज़ीरो। तो फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा two x square minus six x, इन दोनों क्या हो रहा है घट रहा है तो घटा देंगे, कितना आएगा minus one zero eight equal to zero, okay. तो यहाँ से देखो अब दो कॉमन आ रहा है तो दो कॉमन ले लेते हैं, तो एक्स स्क्वायर माइनस दो कॉमन आ चुका तो थ्री एक्स आ जाएगा माइनस यहाँ पे टू फाइव ज़ा टेन फिर टू फोर ज़ा एट इक्वल टू ज़ीरो। फिर यहाँ से क्या है x square minus three x minus fifty four equal to zero by two, two यहाँ पे आ गया, ओके। तो यहाँ पे क्या आएगा x square minus three x minus fifty four equal to zero, okay. फिर इसको यहाँ पे सॉल्व करते हैं, तो हम लोग के पास क्या था equation, x square minus three x minus fifty four equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पे फैक्टर आ गया, तो फैक्टर क्या हम लोग को मल्टीप्लाई करके फिफ्टी फोर लाना है और माइनस करके इस साइन को देखेंगे हम लोग, तो क्या माइनस करके थ्री, ठीक है। तो फिफ्टी फोर का अगर ब्रेक करें तो कितना आएगा, नाइन सिक्स या फिफ्टी फोर, ओके। इन दोनों का माइनस करें तो थ्री आ जाएगा, तो मतलब हम यही दोनों हम लोग का फैक्टर है, ओके। तो कितना x square minus nine minus six x minus fifty four equal to zero, okay. तो एक्स स्क्वायर माइनस नाइन का एक्स में मल्टीप्लाई नाइन एक्स हो गया, फिर यहाँ पे देखिए माइनस माइनस प्लस हो गया, सिक्स का एक्स में सिक्स एक्स हो गया, minus fifty four equal to zero. तो यहाँ से एक्स कॉमन आ रहा है, एक्स माइनस नाइन, ठीक है। यहाँ से क्या कॉमन आ रहा है, six six minus nine equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देखें तो एक्स माइनस नाइन आया और एक आया x plus six equal to zero, तो x minus nine equal to zero आ गया एक, x plus six equal to zero आ गया, तो एक्स इक्वल टू नाइन आया। यहाँ पे देखिए x equal to minus six, okay. तो नेगेटिव वैल्यू तो लिया नहीं जाता हम लोग को, तो पॉजिटिव वैल्यू क्या है नाइन, तो दोनों संख्या के निकालना हम लोग को। तो पहला जो अखंड संख्या है कितना है, x का पॉजिटिव वैल्यू नाइन, तो नाइन हो गया। फिर दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा क्या था एक्स माइनस थ्री था, एक्स माइनस थ्री, तो एक्स का वैल्यू कितना है नाइन, तो नाइन माइनस थ्री हो जाएगा, तो दूसरा कितना है सिक्स है। यही दोनों हम लोग का आंसर हो गया दोनों संख्या का, नाइन है पहला, दूसरा सिक्स है, यही दोनों हम लोग का आंसर हो गया। तो सेकंड नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या है, किसी त्रिभुज के आधार की लंबाई उसकी ऊंचाई की दो गुनी की अपेक्षा 18 मीटर अधिक है। ओके, मतलब उस जो त्रिभुज का आधार है उसकी ऊंचाई के दो गुना से 18 मीटर अधिक है, ठीक है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, 360 वर्ग मीटर होने से उसकी ऊंचाई ज्ञात करें, ठीक है। तो यहाँ हम लोग ऊंचाई मान लेंगे, माना त्रिभुज की ऊंचाई इक्वल टू एक्स मीटर, ठीक है। तो उसका आधार क्या हो जाएगा, दो ऊंचाई के दो गुना से, मतलब ऊंचाई है दो गुना से 18 मीटर अधिक, मतलब प्लस 18 कितना मीटर हो जाएगा, ओके। फिर क्वेश्चन में क्या दिया, त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। प्रश्नानुसार त्रिभुज का क्षेत्रफल इक्वल टू तीन सौ साठ वर्ग मीटर। ओके, तो हम लोगों को पता है कि त्रिभुज के क्षेत्रफल का मतलब त्रिभुज के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, one by two into base into height, यानी कि आधार इंटू ऊंचाई इक्वल टू तीन सौ साठ। तो वन बाई टू इंटू आधार क्या हम लोगों के पास टू एक्स प्लस अठारह, ऊंचाई क्या हम लोगों के पास x metre, x equal to तीन सौ साठ। तो वन बाई टू इंटू यहाँ से देखो तो हम लोग क्या कॉमन आ रहा है, टू, टू कॉमन ले लेते हैं, शॉर्ट हो जाएगा, x plus nine into x equal to तीन सौ साठ। ओके, टू टू कैंसिल हुआ, कैंसिल कर दिए, क्या बचा x plus nine x equal to तीन सौ साठ। तो यहाँ से मल्टीप्लाई किए तो एक्स स्क्वायर आ गया, इसमें किए, इसका इसमें किए प्लस नाइन एक्स आ गया, फिर यहाँ पे लेफ्ट साइड लाएंगे तो माइनस तीन सौ साठ इक्वल टू ज़ीरो। ओके, अब यहाँ पे हम लोग का फैक्टर आ गया, तो फैक्टर देखें तो मल्टीप्लाई करके तीन सौ साठ लाना है और माइनस करके नाइन। ओके, तीन सौ साठ का हम लोग करते हैं एलसीएम पहले, टू से वन एट ज़ीरो आ जाएगा, फिर टू से किए नाइन ज़ीरो, फिर टू से करते तो फोर्टी फाइव आ जाएगा, फिर थ्री से किए तो वन फाइव आ जाएगा, फिर थ्री से किए फाइव आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देखें तो कितना आ रहा है, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ओके, और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो ट्वेंटी फोर फिफ्टीन मल्टीप्लाई किए तो कितना आ जाएगा, तीन सौ साठ आ जाएगा, और माइनस किए तो नाइन आ जाएगा। ओके, तो हम लोग का फैक्टर क्या आ जाएगा, twenty four minus fifteen. Okay, तो x square plus twenty four minus fifteen x minus तीन सौ साठ इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ से देखें तो एक्स स्क्वायर प्लस एक्स का twenty four multiply twenty four x हो जाएगा, फिर एक्स का फिफ्टीन में माइनस फिफ्टीन एक्स हो जाएगा, माइनस तीन सौ साठ इक्वल टू ज़ीरो। फिर इसको यहाँ सॉल्व करते हैं तो वहाँ से कितना क्या था हम लोग का x square plus two x twenty four x minus fifteen x minus three six zero equal to zero. यहाँ से देखिए एक्स कॉमन आ रहा है, एक्स प्लस ट्वेंटी फोर हो जाएगा। ओके, यहाँ से क्या आ रहा है फिफ्टीन कॉमन, तो fifteen x plus twenty four हो जाएगा। यहाँ माइनस इसलिए यहाँ पे प्लस हो गया, ठीक है, ब्रैकेट का ब्रेक करेंगे तो माइनस ही आ जाएगा। तो एक्स प्लस ट्वेंटी फोर आ गया एक, यहाँ देखिए x minus fifteen equal to zero, तो x plus twenty four equal to zero हो गया, x minus fifteen equal to zero, तो x equal to minus twenty four उस साइड गया तो साइन चेंज, ओके। तो यहाँ पे कितना आ रहा है एक्स इक्वल टू फिफ्टीन, ठीक है। तो एक्स का नेगेटिव वैल्यू हम लोग को नहीं लिया जाता, ओके। तो पॉजिटिव वैल्यू क्या आया फिफ्टीन, तो एक्स क्या था हम लोग का त्रिभुज की ऊंचाई, ठीक है, तो त्रिभुज की ऊंचाई, ठीक है, तो पंद्रह मीटर, ठीक है, ये हम लोग का आंसर हो गया। यही क्वेश्चन पूछा गया था ऊंचाई निकालना, ओके। क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या है, एक धनात्मक पूर्ण संख्या का पाँच गुना उसके वर्ग के दो गुने से तीन कम है, तो संख्या बताएं। मतलब कोई धनात्मक पूर्ण संख्या है, ठीक है, उसका पाँच गुना उसके वर्ग के दो गुने से तीन कम है, ठीक है। तो पहले मान लेते हम लोग, माना धनात्मक पूर्ण संख्या इक्वल टू एक्स, ठीक है, धनात्मक पूर्ण संख्या को हम लोग एक्स मान लिए, ओके। तो प्रश्न अनुसार क्या है, तो क्या बोला, धनात्मक पूर्ण संख्या का पाँच गुना, मतलब ये जो संख्या है इसका पाँच गुना, ठीक है, फाइव एक्स हो जाएगा पाँच गुना, ठीक है। तो उसके वर्ग के दो गुने से तीन कम, तो इक्वल, ठीक है, उसके वर्ग के, इसका कितना वर्ग मतलब स्क्वायर, दो गुने से मतलब इसका दो गुना, ठीक है, तीन कम मतलब माइनस थ्री, ठीक है। यही जो क्वेश्चन बोला गया था वही लिखे। तो अब इसको इक्वेशन में लाते हैं, तो two x square minus three बराबर फाइव एक्स, ठीक है, इतना इक्वल टू इतना होता तो इतना इक्वल टू इतना हो सकता है, ठीक है। तो two x square minus five x minus three equal to zero. तो क्या हो, इसको लेफ्ट साइड लाएंगे तो ठीक है माइनस में आ जाएगा, प्लस में था, ओके। अब देखिए तो यहाँ पे क्या है, फैक्टर आ गया, तो यहाँ पे यहाँ पे देखिए दो तिहाई छः, मतलब मल्टीप्लाई करके सिक्स लाना है और कितना माइनस करके फाइव, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करके सिक्स और माइनस करके फाइव, तो कितना आएगा सिक्स माइनस वन आ जाएगा। सिक्स का वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स ही आ जाएगा और माइनस करेंगे तो फाइव, ओके। तो हम लोग का फैक्टर क्या हो जाएगा सिक्स माइनस वन, तो two x square minus six minus one x minus three equal to zero, ठीक है। तो कितना टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस सिक्स का एक्स में मल्टीप्लाई सिक्स एक्स हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए तो माइनस माइनस प्लस हो गया, वन का एक्स में मल्टीप्लाई एक्स ही आ जाएगा minus three equal to zero. तो यहाँ से हम लोग देखें तो टू एक्स कॉमन आ रहा है तो एक्स माइनस थ्री हो जाएगा प्लस यहाँ तक कुछ भी कॉमन नहीं तो वन कॉमन ले लेते हैं, one x minus three equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे देखो तो एक्स माइनस थ्री आ गया और क्या आया, एक्स माइनस थ्री हटा तो टू एक्स यहाँ पे प्लस वन, ठीक है, plus one equal to zero. तो क्या आ जाएगा, एक x minus three equal to zero हो गया, एक two x plus one equal to zero, तो x equal to minus three उस साइड गया प्लस, ठीक है, तो एक्स का वैल्यू कितना है थ्री, यहाँ पे देखिए टू एक्स प्लस उस साइड गया तो माइनस वन, ओके, तो x equal to minus one, two नीचे आया, ठीक है, तो एक्स का कितना माइनस वन बाई टू, तो नेगेटिव वैल्यू हम लोग को नहीं लिया जाता, ठीक है, तो पॉजिटिव वैल्यू लेंगे। तो एक्स को हम लोग क्या माने थे, धनात्मक पूर्ण संख्या, तो उसका मान कितना है थ्री, बस यही लिख देंगे। तो धनात्मक पूर्ण संख्या कितना हम लोग का थ्री, यही हम लोग का आंसर हो गया। नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या है, दो स्थान के बीच की दूरी 200 किलोमीटर है, ठीक है। मान लेते कोई दो स्थान है, एक यहाँ पे एक यहाँ, ठीक है, तो इन दोनों के बीच की दूरी कितना है, 200 किलोमीटर दिया हुआ है, ठीक है, इन दोनों के बीच की दूरी। फिर क्वेश्चन क्या है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक एक मोटर गाड़ी से जाने में जितना समय लगता है, जीप गाड़ी से जाने में उसकी अपेक्षा दो घंटा कम समय लगता है, ठीक है। तो मोटर गाड़ी की अपेक्षा जीप गाड़ी का वेग यदि पाँच किलोमीटर अधिक होता, मतलब जीप गाड़ी का जो वेग है मोटर गाड़ी के वेग से पाँच किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है, तो मोटर गाड़ी का वेग कितना ज्ञात करें, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग पहले मान लेंगे, माना मोटर गाड़ी का वेग, मोटर गाड़ी का वेग कितना हो जाएगा, एक्स किलोमीटर, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, ओके। तो यहाँ पे अब देखें तो हम लोग का दूरी कितना है, कितना दो सौ की, दो सौ किलोमीटर, ओके। तो यहाँ से हम लोग समय निकाल सकते हैं, ओके। तो समय क्या होता है, दूरी बट्टा वेग, तो दूरी कितना हम लोग को दो सौ और वेग कितना है एक्स, दो सौ किलोमीटर प्रति घंटा, समय निकल गया। तो फिर जीप गाड़ी का भी निकाल लेते हैं, जीप गाड़ी का वेग कितना था, मोटर गाड़ी के वेग से पाँच किलोमीटर अधिक है, ठीक है, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है, तो क्या हो जाएगा एक्स प्लस फाइव, क्योंकि मोटर गाड़ी का एक्स था तो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है तो एक्स प्लस फाइव ही होगा, ठीक है, किलोमीटर प्रति घंटा। दूरी वही है दो सौ किलोमीटर, ठीक है। तो जीप गाड़ी का समय भी निकाल लेते हैं, कितना two hundred by x plus five हो जाएगा किलोमीटर प्रति घंटा। ओके, तो हम लोग को दोनों को आ गया है, मोटर गाड़ी का भी समय आ गया और जीप गाड़ी का भी समय आ गया, ठीक। फिर क्वेश्चन क्या बोला देखो, एक स्थान से दूसरे स्थान, एक स्थान दूसरे स्थान तक जाने में मोटर गाड़ी से जितना समय लगता है, जीप गाड़ी से जाने में दो घंटा कम समय लगता है। तो देखिए हम लोग जो मोटर गाड़ी है, जो जीप गाड़ी है, ठीक है, इन लोग का जो टाइम का डिफरेंस देख रहे थे, टाइम का डिफरेंस, ठीक है, टाइम का डिफरेंस कितना है, दो, ठीक है, पता ही चल रहा है ना यहाँ पे देखने से दो घंटा कम समय लगता है, मतलब उस जीप गाड़ी को दो घंटा कम समय लगता है मोटर गाड़ी की अपेक्षा, ठीक है। तो यहाँ आ जाता है प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या हो जाएगा, मोटर गाड़ी का वेग समय कितना है टू हंड्रेड बाई एक्स, ठीक है, माइनस फिर जीप गाड़ी का जो समय है two hundred by x plus five, ठीक है, डिफरेंस कितना दिया है दो, ओके। तो यहाँ से इसको सॉल्व करते हैं और एक्स का मान निकालना है हम लोग को, तो दो सौ कॉमन लेते हैं ताकि शॉर्ट हो जाए सॉल्व करने में। तो वन बाई एक्स आ जाएगा, one x plus five, one by x plus five equal to two, ठीक है। तो इसको यहाँ सॉल्व करते हैं फिर, तो देखिए यहाँ पे दो सौ कॉमन ले लिए थे हम लोग, तो अंदर वाला का एलसीएम करते हैं, एलसीएम कितना एक्स, एक्स प्लस फाइव ही आएगा, हाँ ठीक है। तो यहाँ पे देखें तो हम लोग का एक्स और एक्स कैंसिल हुआ तो बच्चे कितना एक्स प्लस फाइव ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो एक्स प्लस फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे फिर देखिए एक्स प्लस फाइव और एक्स प्लस फाइव कैंसिल हुआ हम लोग का, तो कितना बचा एक्स बचा, एक्स का वन मल्टीप्लाई एक्स ही आ जाएगा, ठीक है, इक्वल टू टू। तो यहाँ से देखिए एक्स और एक्स कैंसिल हो गया तो फाइव हुआ बचा, और नीचे में यहाँ मल्टीप्लाई किया तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। फिर एक्स का फाइव में किया फाइव एक्स हो जाएगा इक्वल टू टू बाई दो सौ को यहाँ पे लाते हैं बाई टू हंड्रेड। अब इसको कैंसिल करते हैं तो कितना वन बाई हंड्रेड आ जाएगा, ओके। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका इसमें फिर इसका इसमें, x square plus five x का वन में किए तो कितना है x square plus five x equal to hundred का फाइव में किए तो फाइव हंड्रेड आ जाएगा, ओके। तो x square plus five x, five hundred left side आया तो माइनस में इक्वल टू ज़ीरो, ओके। अब क्या हम लोग का फैक्टर आ गया, तो फैक्टर कितना आ जाएगा हम लोग को Twenty five minus twenty x minus five hundred equal to zero, ठीक है, क्योंकि हम लोग को मल्टीप्लाई करके फाइव हंड्रेड लाना था और माइनस करके फाइव, ठीक है, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव हंड्रेड आ जाएगा और माइनस करेंगे तो फाइव आ जाएगा। ओके, तो x square plus twenty five का एक्स में मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव एक्स आ जाएगा, फिर प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ट्वेंटी का एक्स में मल्टीप्लाई ट्वेंटी एक्स आ जाएगा, फिर minus five hundred equal to zero. यहाँ से एक्स कॉमन लेते हैं तो एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से कितना आएगा ट्वेंटी कॉमन, ठीक है, x plus twenty five equal to zero. Okay, तो देखिए तो यहाँ पे क्या आ गया एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव और एक आया x minus twenty five equal to zero हो गया। ओके, तो इसको यहाँ सॉल्व करते हैं, वहाँ स्पेस नहीं है। तो हम लोग का दो फैक्टर कितना आया था दोनों, x plus twenty five x minus twenty equal to zero. Okay, तो यहाँ पे देखो तो x plus twenty five equal to zero, x minus twenty equal to zero, तो x equal to minus twenty five, ठीक है, एक आया एक्स का वैल्यू, एक्स वहाँ उस साइड गया ट्वेंटी तो प्लस ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखें तो हम लोग का एक नेगेटिव वैल्यू है, तो नेगेटिव वैल्यू तो लिया नहीं जाता, तो पॉजिटिव वैल्यू कितना ट्वेंटी। तो हम लोग का जो एक्स क्या था मोटर गाड़ी का वेग, तो मोटर गाड़ी का वेग कितना हो जाएगा, मोटर गाड़ी का वेग इक्वल टू बीस किलोमीटर प्रति घंटा। यही हम लोगों का आंसर आ गया, यही हम लोग को निकालना था। ओके, तो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन क्या है, अमिता की आयताकार ज़मीन का क्षेत्रफल 2000 वर्ग मीटर एवं उसकी परिसीमा 180 मीटर है, तो अमिता के आयताकार ज़मीन की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करें। मतलब उस ज़मीन का कितना एरिया दिया हुआ है 2000 वर्ग मीटर और उसका पेरीमीटर दिया हुआ है 180 मीटर, ठीक है। तो क्या निकालना है हम लोग को, लंबाई और चौड़ाई। ओके, तो यहाँ पे हम लोग लंबाई मान लेते हैं। ओके, ठीक है, माना आयताकार ज़मीन की लंबाई equal to x metre. Okay, तो यहाँ पे अब देखें तो हम लोग को एरिया कितना दिया हुआ है 2000 वर्ग मीटर, तो आयताकार ज़मीन का क्षेत्रफल कितना दिए हुए हैं, दो हज़ार वर्ग मीटर। तो हम देखें तो एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, तो क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई इक्वल टू दो हज़ार, ठीक है, इसका एरिया है। तो हम लोग के पास देखें तो हम लोग के पास लंबाई है, ठीक है, तो लंबाई यहाँ पुट करते हैं, एक्स इंटू चौड़ाई इक्वल टू दो हज़ार। ओके, तो यहाँ पे देखें फिर हम लोग का चौड़ाई कितना आ जाएगा, दो हज़ार बट्टा एक्स मीटर, ठीक है। तो हम लोग के पास यहाँ देखें तो लंबाई और चौड़ाई दोनों आ चुका है, ठीक है। अब क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, तो उसकी परिसीमा एक सौ अस्सी मीटर है, ठीक है, तो उसका पेरीमीटर दिया हुआ है। तो प्रश्न अनुसार जमीन की परिसीमा कितना, एक सौ अस्सी मीटर। तो परिसीमा का फॉर्मूला क्या होता है, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है, इक्वल टू एक सौ अस्सी मीटर। ओके, तो यहाँ पे देखिए तो लंबाई कितना हम लोग एक्स मीटर प्लस चौड़ाई कितना हुआ, टू थाउजेंड बट्टा एक्स इक्वल टू एक सौ अस्सी बट्टा दो नीचे चला गया। ओके, और एक सौ अस्सी को काट देते हैं तो कितना नब्बे आ जाएगा। तो यहाँ पे देखें इनका एलसीएम ले लेते हैं तो एक्स आ जाएगा, यहाँ x square plus x x divide हुआ, से एक्स को डिवाइड किए तो वन आया, वन का टू थाउजेंड मल्टीप्लाई करेंगे तो उतना ही आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे इक्वल टू नाइन्टी आएगा। तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो इतना का इतना, इतना इसमें, तो कितना आएगा x square plus two thousand equal to ninety का एक्स में मल्टीप्लाई नाइन्टी एक्स हो जाएगा। ओके, तो इसको अब यहाँ सॉल्व करते हैं, स्पेस नहीं है। हम्म, तो क्या इक्वेशन है, x square plus two thousand equal to nineteen x था। ओके, तो एक्स स्क्वायर लेफ्ट साइड आया तो nine minus nineteen x plus two thousand equal to zero, ठीक है। अब क्या होगा, हम लोग का फैक्टर आ गया, तो देखें तो यहाँ फैक्टर कितने हैं, मल्टीप्लाई करके टू थाउजेंड लाना है और ऐड करके मतलब जोड़ के नाइन्टी लाना है, ठीक है। तो फैक्टर हो जाएगा fifty plus forty x plus two thousand equal to zero, x square minus यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा फिफ्टीन का एक्स में fifteen x plus minus minus forty का एक्स में forty x plus two thousand equal to zero. यहाँ से देखो तो एक्स कॉमन आया, एक्स माइनस फिफ्टी हो जाएगा यहाँ पे। यहाँ देखो तो फोर्टी कॉमन आया तो एक्स माइनस हो जाएगा क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस था, तो यहाँ पे फिफ्टी हो गया इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ देखिए एक्स माइनस फिफ्टी आ गया, ओके। एक आया x minus forty equal to zero, तो एक आ जाएगा x minus fifty equal to zero, x minus forty equal to zero, तो एक्स इक्वल टू फिफ्टी आ जाएगा यहाँ पे, उधर आ जाएगा फोर्टी, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू फिफ्टी भी आया है और एक्स का वैल्यू फोर्टी भी आया है, दोनों में से कोई भी ले सकते हैं, तो हम फिफ्टी लेते हैं, ठीक है। तो हम देखें यहाँ पे, हम लोग देखें कि एक्स का वैल्यू कितना है फिफ्टी, फिफ्टी क्या था हम लोग का लंबाई, तो ज़मीन का लंबाई कितना हो जाएगा, यहाँ पे लिखते हैं ज़मीन की लंबाई इक्वल टू एक्स का वैल्यू फिफ्टी आता तो आ जाएगा फिफ्टी मीटर, ठीक है। चौड़ाई क्या हो जाएगा, तो टू थाउजेंड बट्टा एक्स था, तो एक्स का वैल्यू हम लोग कितना है फिफ्टी आया, तो टू थाउजेंड बट्टा फिफ्टी, इसको डिवाइड कितना है फोर्टी आया, फोर्टी मीटर, ओके। तो देखिए तो हम लोग का लंबाई कितना है फिफ्टी और चौड़ाई कितना फोर्टी मीटर, तो ये हम लोग का आंसर हो गया।